नमस्कार, kahanisansar में लीजिए सुनिए हिंदी के प्रसिद्ध व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई का लिखा व्यंग ईश्वर की सरकार। वाचन स्वर मेरा यानी अनुराग चौधरी का है। हमारे देश की सरकार ने देश की प्रतिष्ठा पूरे विश्व में बढ़ाई है। प्रधानमंत्री ने तो किया ही है, हर मंत्री ने भी इसमें योगदान दिया है। पुलिस भी बदल चुकी है, लाठीचार्ज की घटनाओं में कमी आई है, पर गोली चालन बढ़ गया है। जनता के पैसे से गोलियाँ बनाने के कारखाने चलते हैं, लिहाजा ये चीज़ें भी जनता के ही काम आनी चाहिए। प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री कहते हैं कि दुनिया में भारत की प्रतिष्ठा बहुत बढ़ी है। किसने एकाएक भारत की प्रतिष्ठा बढ़ा दी? क्या भारतीय जनता ने बढ़ाई है? मैं एक भारतीय जन की हैसियत से कह सकता हूँ कि हमने पिछले दिनों ऐसा कोई कर्म नहीं किया जिससे भारत की प्रतिष्ठा बढ़े। I plead not guilty. हमारा कोई कसूर नहीं, हमारे बावजूद भारत की प्रतिष्ठा बढ़ गई है तो हमारी जिम्मेदारी नहीं। हम रात को सोए हैं और कोई खिड़की से घर में सोना डाल जाए तो सुबह धनवान हो जाना हमारी जिम्मेदारी नहीं है। हम तो पहले जैसे ही हैं, वही कर रहे हैं, भूखे मरते हैं और चुप रहते हैं, महँगाई बर्दाश्त करते हैं, बेखटके बच्चे पैदा करते हैं, घटिया फिल्में देखते हैं, कच्ची दारू उतारते हैं और पीकर मरते हैं, दलितों को जिंदा जलाते हैं, कृष्णार्पण करके घूस लेते हैं, सस्पेंड होने पर गृह शांति करवाते हैं। हमने कुछ ऐसा नया नहीं किया जिससे भारत की प्रतिष्ठा बढ़े। हमने सिर्फ इतना किया है कि नकारात्मक वोट देकर जनता सरकार को बन जाने दिया। यह भी हमने इसलिए किया कि इंदिरा सरकार ने हमारे बच्चा पैदा करने के गृह उद्योग पर रोक लगा दी थी। नहीं, हमने सरकार की प्रतिष्ठा नहीं बढ़ाई। भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है तो हमारी सरकार ने बढ़ाई है। इस सरकार ने एक बार फिर विश्व को सिद्ध कर बता दिया है कि ईश्वर न होता तो ये सरकार चल नहीं सकती थी। जहां पार्टी और सरकार में सब एक दूसरे की टांग के पीछे से पकड़े हैं, फिर भी गोल गोल चल रहे हैं, यह किसकी लीला है? क्या मनुष्य के वश की बात है? नहीं, यह सर्वशक्तिमान ईश्वर की लीला है। सरकार ने ईश्वर में विश्वास जगाकर भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाई है। आखिर सिद्ध हुआ कि भारत विश्व का गुरु है। बिन पग चले सुने बिनु काना, यह सिद्ध कर दिया। भारत की प्रतिष्ठा कई तरह से बढ़ाई गई है। दुनिया में कोई ऐसी सरकार न हुई होगी जो लगातार जमानत पर रह रहे और रोज किसकी पेशी होती हो। हमारी सरकार को ये गौरव प्राप्त है। ये ऐसी सरकार है जिसका गृहमंत्री प्रधानमंत्री के बेटे और अपने साथी मंत्रियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाकर और सबको बेईमान कहकर अलग हो गया है और फिर उन्हीं बेईमानों में लौट आने को लपलपा रहा है।
देश पर वह सरकार राज कर रही है जिसे उसी के गृह मंत्री ने भ्रष्टाचारी कह दिया है। यह ब्रजलाल वर्मा कहते तो न मानते, क्योंकि उन्हें अभी टेलीफोन और टेलीग्राम का फर्क नहीं मालूम। आरिफ बेग कहते तो भी कोई बात नहीं थी, क्योंकि वे तो सभा मंच पर अपने संघी मास्टरों को खुश करने के लिए भारत माता मेरी भारत माता कहकर रोने लगते हैं। भ्रष्टाचार के आरोप भूतपूर्व लौह पुरुष चरण सिंह ने लगाए हैं और वही फिर मंत्रिमंडल में जाने के लिए रो रहे हैं। चरण सिंह ने उस शोहदे की तरह काम किया है जो मोहल्ले की किसी स्त्री को चिट्ठी लिखता है और लोगों से कह भी देता है कि वह औरत बदचलन है। उसके पास लोगों के प्रेम पत्र आते हैं, फिर उस औरत से कहता है, तू तो बदनाम हो ही गई है, अब मेरे पास ही आ जा। इस सरकार को अपनी बदनामी के लिए विरोधी की जरूरत ही नहीं है। यह अपनी बदनामी खुद कर लेती है, आत्मनिर्भर है, इससे भी भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है। भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाई है प्रधानमंत्री ने, जो अपनी सरकार की नीतियों का कम स्वमूत्रपान का अधिक प्रचार करते हैं। प्रधानमंत्री ने दुनिया के सबसे बड़े सर्कस को चलाकर भी बता दिया है कि उनकी सरकार और पार्टी सर्कस है, जिसमें गेंड़ा, बारहसिंहा, सियार, जंगली भैंसा वगैरह हैं। मोरारजी को दुनिया के सबसे बड़े सर्कस का मैनेजर होने का गौरव प्राप्त है। भारत की प्रतिष्ठा हमारे विदेश मंत्री ने भी बढ़ाई है, जिन्होंने झूठ बोलने का दुनिया में रिकॉर्ड कायम किया है। मास्को में ऐसा बोलता है जैसे भारत लौटकर फौरन साम्यवादी क्रांति में लग जाएगा। भारत की प्रतिष्ठा इसलिए भी बढ़ी है कि पुलिस लाठीचार्ज अब नहीं होता, अब सीधे गोली चलती है। लाठीचार्ज के झंझट में नहीं पड़ती है पुलिस। गोली बनाने के कारखाने जनता के पैसे से चलते हैं, उनमें बना माल जनता के काम आना चाहिए। इस सरकार ने नारी को अभूतपूर्व सम्मान दिया है। इंदिरा गांधी नाम की नारी के डर से पूरी सरकार कांपती रहती है। इतना सम्मान दुनिया में किसी नारी को नहीं दिया। अगर इंदिरा गांधी का डर नहीं होता तो ये सरकार कभी की टूट जाती। मैं भूल रहा हूँ, बहुत प्रतिष्ठा बढ़ाई हमारे राजनारायण ने। उन्होंने दुनिया के सामने सिद्ध कर दिया है कि भारत इतना प्रौढ़ लोकतंत्र है कि यहाँ सरकार पागलखाने को सौंप दी जाए तो भी देश चलता रहेगा। प्रतापी राजनारायण ने विंध्यवासिनी देवी के सामने मुंडन कराया था। इसका शुभ परिणाम ये हुआ कि कुछ दिनों बाद देवी के वस्त्र और आभूषण चोरी चले गए। जिसका ऐसा चमत्कार है, वह अगर सरकार में रहे तो कोई भी देश हम पर हमला नहीं कर सकता। राजनारायण उसके सिपाहियों की वर्दी और बंदूक की चोरी करवा देंगे। दुनिया के एकमात्र स्वास्थ्य मंत्री रहे राजनारायण, जिन्होंने ऑपरेशन का एक नया तरीका बताकर सर्जनों को चकरा दिया था। तो दोस्तों, ये थी कांग्रेस शासित गवर्नमेंट और उसकी आलोचना पर आधारित harishankar parsai द्वारा लिखा गया व्यंग ईश्वर की सरकार। वास्तव में कभी-कभी अपने यहाँ व्यंग के रूप में कहा जाता है, कि यहाँ पर वाकई में सरकार ईश्वर की है और ईश्वर ही इस देश का संचालन कर रहे हैं, क्योंकि कभी-कभी हमारे प्रधानमंत्री, विदेश मंत्री और अन्य मंत्रीगण ऐसे बयान देते हैं, ऐसे विचार देते हैं कि ये विश्वास करना कठिन हो जाता है कि इनकी सोच कैसी है, इनका विचार कैसा है और अंत में इनका ज्ञान कैसा है। तो ये था हरिशंकर परसाई का लिखा व्यंग ईश्वर की सरकार। व्यंग आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।